Vrinda online study classes में एक बार फिर मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जो नई एलटी शिक्षक भर्ती आने वाली है उसमें बहुत सारे कमेंट आया है कि उसके आयु क्या होगी, उसमें योग्यता क्या होगा, माइनस मार्किंग है कि नहीं। तो इन सब सारे कमेंट का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो वीडियो पर बने रहिएगा और चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो आइए देखते हैं इसके बारे में विस्तार से। यह नोटिफिकेशन जो है पुरानी भर्ती Lt grade की जो 2018 में निकली थी उसी की है और इसी के माध्यम से आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। ये उसी का पीडीएफ है। देखिए, assistant Uttar Pradesh public service commission, यहाँ पे देखिए एडवर्टाइजेस नंबर दिया है, डेट दिया है कि पंद्रह तीन अठारह को यह विज्ञापन जो है वह निकला था। यहाँ देखिए असिस्टेंट टीचर भर्ती grade man women branch examination 2018, ये कब निकला था तो पंद्रह तीन पंद्रह तीन अठारह को निकला था और बारह चार अठारह तक इसमें फॉर्म लिया गया था। और इसकी जो फीस है यहाँ देखिए, यहाँ पे फीस दिया गया है, एग्जामिनेशन फ़ीस यहाँ पे ज़्यादा फीस नहीं था। जनरल का 125 था, शेड्यूल्ड कास्ट का, एस सी एस टी का देखिए यहाँ पे कम ही फीस है। तो इस तरह से ज़्यादा इसमें फ़ीस फॉर्म का फ़ीस नहीं है। आगे भी इसका देख, इसमें जो न्यूनतम आयु है 21 वर्ष पूरी कर चुके हो और अधिकतम जो आयु है चालीस चालीस वर्ष से ज़्यादा के अभ्यर्थी इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो 21 से 40 तक इसकी न्यूनतम और अधिकतम आयु है। और बाकी जो कैंडिडेट हैं ये उनको जो छूट मिलने वाली है एज रिलैक्सेशन, ये उस उन लोगों के संबंध में है जिनको छूट मिलती है एज में। आगे देखिए यहाँ पे दिया है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट यही है कि किस किस विषय में क्या योग्यता होगी। तो अब यहाँ देखिए हिंदी है, हिंदी का विवाद अभी तक फंसा हुआ है। यहाँ हिंदी का दिया है बैचलर्स डिग्री ऑफ हिंदी और subject from a recognised university in India. यहाँ पे देखिए संस्कृत और सब्जेक्ट क्वालिटी एग्जामिनेशन ऑफ संस्कृत, तो यहाँ पे संस्कृत मांगा है हिंदी के लिए। हिंदी के लिए जो यहाँ पे दिया है कि इंटरमीडिएट में संस्कृत रहना चाहिए और बीए में आपका हिंदी होना चाहिए, तभी आप हिंदी सब्जेक्ट के लिए अवेलेबल होंगे। इसी तरह इंग्लिश का है, जो इंग्लिश के अभ्यर्थी हैं उसे देख लेंगे। और यहाँ पे मैथ का दिया है, इसी तरह सारे सब्जेक्ट का दिया हुआ है। ये जो जो जिसका यहाँ देखिए साइंस का है, सोशल साइंस का जो भी है, अपना इसको आराम से आप स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं। ये कंप्यूटर का है, यहाँ पे उर्दू का दिया हुआ है, यहाँ बायोलॉजी का दिया है। आगे देखिए इसको, और यहाँ देखिए संस्कृत का, आर्ट का, म्यूज़िक का, कॉमर्स का और फिजिकल एजुकेशन में बीपीएड वाले भर सकते हैं जो ये फिजिकल एजुकेशन के अभ्यर्थी होंगे। और यहाँ पे होम साइंस का दिया है, फिर एग्रीकल्चर का, तो इन सारे सब्जेक्ट का जो भी क्वालिफिकेशन है वह इसमें विस्तार से दिया है। आप वीडियो को धीरे धीरे करके देख सकते हैं। आप कहेंगे तो इसका हम पीडीएफ भी आपको डाल देंगे। ये पुराना नोटिफिकेशन है, इस बार इसमें भी कोई बदलाव नहीं होगा। बदलाव होगा वही जो ईडब्ल्यूएस यहाँ पे अब लागू हो गया है, इसी में जो पदों से संबंधित बदलाव होना होगा वही बदलाव होगा, बाकी सब वही रहेगा।
एक सवाल और है कि इसमें माइनस मार्किंग होगी नहीं, होगी कि नहीं? तो देखिए यहाँ वन थर्ड की माइनस मार्किंग होगी, तो इसमें Lt grade के परीक्षा में माइनस मार्किंग वन थर्ड की होगी। एक सवाल और है कि नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने नंबर होंगे? तो देखिए यहाँ पर कि फर्स्ट पार्ट पेपर तो एक ही होगा जिसके फर्स्ट पार्ट में जनरल स्टडीज़ के तीस क्वेश्चन रहेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप। तीस क्वेश्चन जो आएंगे वह ऑब्जेक्टिव ही रहेंगे। फिर पार्ट सेकेंड, उसी पेपर में पार्ट सेकेंड जो होगा वो मेन सब्जेक्ट आपका जो सब्जेक्ट होगा उससे रहेगा। तो उस उसमें टोटल जो होंगे एक सौ बीस क्वेश्चन, तो दोनों मिलाकर एक सौ पचास क्वेश्चन का पेपर होगा। दो घंटे में आपको करना है और ये कहीं नहीं दिया है कि आपको फर्स्ट पेपर को क्वालिफाइड करना है या नहीं। इसमें क्वालिफाइड मार्क्स आपका दिया हुआ है, बता रहे हैं दोनों को मिलाकर पूरे डेढ़ सौ में क्वालिफाइड मार्क बना हुआ है। कट ऑफ में शामिल होने के लिए कितने नंबर चाहिए इसका देखिए यहाँ पर दिया है minimum minimum S C S T के लिए तीस परसेंट नंबर आने चाहिए। डेढ़ सौ में तीस प्रतिशत नंबर आएगा तो S C S T cut off में शामिल किया जाएगा। उसके बाद से जनरल कैटेगरी के लिए चालीस प्रतिशत जो नंबर है यह जनरल कैटेगरी को मेरिट लिस्ट में शामिल होने के लिए है। तो चालीस प्रतिशत मतलब डेढ़ सौ का साठ नंबर ये और तीस प्रतिशत मतलब चालीस पचास नंबर के आसपास इनका। तो इतने नंबर आने के बाद ही आपको कट ऑफ में शामिल किया जाएगा। इसके बाद आप अपना सिलेबस भी देख सकते हैं कि सिलेबस दिया है, सब्जेक्ट सोशल साइंस का है। सिलेबस के बारे में भी आपको जानकारी दी गई। यहाँ पे देखिए सोशल साइंस ज्योग्राफी का है, आगे देखते जाइए सारे विषयों का दिया है। यहाँ पे हिस्ट्री का है, सोशल साइंस में ही हिस्ट्री का ज्योग्राफी हो गया और यहाँ पे सिविक्स हो गया। सिलेबस यहाँ पे साइंस का ये सिलेबस दिया हुआ है। तो ये सारे सब्जेक्ट का यहाँ पे सिलेबस दिया हुआ है जिसे हम पीडीएफ इसका डाल देंगे, आप इसको आराम से देख लीजिएगा। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा यह आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।